हेलो फ्रेंड्स, इस यहाँ पे मैं आप लोगों को multiple choice question कराऊंगी जो कि genetic engineering से हैं। जो भी लोग जो है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें कि बायोलॉजी पूछी जाती है, तो उनके लिए यह बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो आप इसको दो बार तीन बार ज़रूर से करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, a recombinant DNA molecule is produced by joining together. जो रिकम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल होता है वो कैसे प्रोड्यूस्ड होता है? ऑप्शन वन है one mRNA with a DNA segment, two है one mRNA with a tRNA segment, option third है two mRNA molecules and option four है टू डीएनए सेगमेंट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर हो जाएगा option four two DNA segment. जो रिकम्बिनेंट डीएनए होता है, एक्चुअली डीएनए जो होता है किसी भी लिविंग लिविंग बीइंग का जीन जीन जेनेटिक सिस्टम होता है, तो वो जो जेनेटिक सिस्टम होता है वो उसके कैरेक्टर को निर्धारित करता है, उसमें प्रदर्शित होने वाले गुणों को निर्धारित करता है। तो अगर हमें कोई फ्रूट है, कोई एनिमल है, अगर उसमें हमें कोई वेरिएशन चाहिए जो कि हमारे लिए ह्यूमन बीइंग के लिए अच्छा हो, तो हम उसको प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, उसमें। तो उसके लिए जो है हम डीएनए सेगमेंट को कहीं और से लेके किसी और डीएनए सेगमेंट में जोड़ते हैं, तो वो जो डीएनए बनता है उसको रिकम्बिनेंट डीएनए कहते हैं। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a gene produced for recombinant DNA technology contain a gene from one gene organism, the regulatory sequence of another gene, such a gene is called oncogene. Option two है जंक जीन, ऑप्शन थर्ड है काइमेरिक जीन, ऑप्शन फोर है नन। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा काइमेरिक जीन। तो जब जब कोई डीएनए हम इस तरह से बनाते हैं तो उसको काइमेरिक जीन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a group of genetically similar organism obtained by sexual reproduction is called. तो जेनेटिकली सिमिलर हो और जो कि सेक्सुअली प्रोड्यूस हुए हों तो उनको क्या कहेंगे? क्लोन, ऑप्शन टू है पॉपुलेशन, ऑप्शन थर्ड है असेंबली, ऑप्शन डी है नन। तो यहाँ पे ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा, पॉपुलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to be useful in preparation of recombinant DNA a plasmid must have. कोई भी प्लाज्मिड जो कि डीएनए रिकम्बिनेशन के लिए, रिकम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए हेल्पफुल होता है, तो उसमें क्या-क्या गुण होने चाहिए उस प्लाज्मिड में? ऑप्शन वन है no origin of replication, option B है an origin of replication, ऑप्शन थर्ड है the ability to alternate between the linear and circular forms and four है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एक्टिविटी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर फोर करेक्ट हो जाएगा, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एक्टिविटी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब हम उसको कट कर पाएँगे तभी हम उसमें जो है कि डीएनए को जोड़ पाएँगे। और यहाँ पे जो है एन ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन ये भी इम्पोर्टेंट होता है कि वो प्लाज्मिड में हो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, लेकिन अगर नहीं होता है तो इसको हम जोड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है restriction endonuclease have the ability of cutting. Restriction endonuclease जो होते हैं उनमें एबिलिटी होती है कट करने को। ऑप्शन ए है DNA at random site, option two है DNA at specific site, option third है बोथ ए एंड बी और फोर्थ है DNA and RNA at random site. तो जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज होते हैं उनमें एबिलिटी होती है to cut DNA at specific site. ये जो है डीएनए को स्पेसिफिक साइट पे कट करने की इनकी एबिलिटी होती है, ना कि रैंडम साइट पे, ठीक है। तो इसलिए इनका नाम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज पड़ा है क्योंकि इनमें एबिलिटी होती है स्पेसिफिक साइट पे कट करने की। तो इसलिए क्वेश्चन फाइव का आंसर टू जो है, ऑप्शन टू जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है endonuclease group of enzyme cleave DNA. Endonuclease जो है वो क्या है, एक एंजाइम है, एक group of enzyme cleave DNA जो कि डीएनए को क्लिव करता है। ऑप्शन वन है एक्सटर्नली, ऑप्शन टू है इंटरनली, ऑप्शन थर्ड है both one and two and fourth है नाइदर ए आर बी। तो यहाँ पे इंडोन्यूक्लिएज की जो एक एंडोन्यूक्लिएज जो होता है वो डीएनए को इंटरनली कट करता है, इसलिए इसको इंडोन्यूक्लिएज कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा, internally. The extra chromosomal self replicating double stranded closed circular DNA molecule called, ठीक है। द एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जो क्रोमोसोम से अलग होता है, सेल्फ रेप्लिकेट कर सकता है, डबल स्ट्रैंडेड होता है, क्लोज्ड होता है, सर्कुलर होता है, उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है प्लाज्मिड, ऑप्शन टू है फेजेज, ऑप्शन थर्ड है वायरसेज, ऑप्शन फोर है क्लोरोप्लास्ट।
तो यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, plasmid. A plasmid consisting of its own DNA with a foreign DNA inserted into it is called. जब कोई प्लाज्मिड जिसमें कि डीएनए इंजर्टेड होता है, फॉरेन डीएनए, तो उसको क्या कहेंगे? रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ऑप्शन टू है नॉन कोडिंग डीएनए, ऑप्शन थर्ड है जंक डीएनए, ऑप्शन फोर है नन ऑफ द एबव। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, insulin a protein consisting of. Insulin जो होता है एक प्रोटीन होता है, एक प्रोटीन हार्मोन होता है, ठीक है। तो यह जो है कितने पॉलीपेप्टाइड चेन का बना होता है? ऑप्शन वन है two polypeptide chain, option two है three, three polypeptide chains, option third है four polypeptide chain and option four है more than four polypeptide chains. तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन वन जो है ये करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यह जो होता है इंसुलिन टू पॉलीपेप्टाइड चेन्स से मिलके बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first human protein produce through the recombinant DNA technology is. तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज करके फर्स्ट जो प्रोटीन तैयार किया गया था उसका नाम क्या है? इंसुलिन, टू है इरिथ्रोपोइटिन, थर्ड है इंटरफेरॉन एंड फोर्थ है सोमैटोस्टेटिन। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इंसुलिन, ठीक है, यहाँ पे आंसर हो जाएगा इंसुलिन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, Humulin a genetically engineered insulin was produced for the first time by. तो जेनेटिकली इंजीनियर्ड, अ, जो, अ, इन ह्यूमुलिन है वो किसके द्वारा फर्स्ट टाइम बनाया गया था? तो यहाँ पे जो है कुछ कंपनियों के नाम दिए हुए हैं, यहाँ पे कुछ कंपनी के नाम दिए गए हैं। बायोकॉन इंडिया लिमिटेड, यहाँ सेकंड है ग्लैक्सो, थर्ड है एलिली एंड कंपनी, फोर्थ है सिप्ला। यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the first licensed drug produced through genetic engineering is.
जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा जो फर्स्ट लाइसेंस्ड ड्रग तैयार किया गया था वो कौन सा है? ऑप्शन वन है इंटरफेरॉन, टू है इंसुलिन, थर्ड है पेनिसिलिन एंड फोर्थ है सोमैटोट्रोपिन। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा पेनिसिलिन, ठीक है। यह जो है तैयार किया गया था फर्स्ट जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है before the production of recombinant insulin, insulin for the treatment of diabetes in human obtained by. तो पहले जो है रिकम्बिनेंट टेक्नोलॉजी जब नहीं थी तो इंसुलिन जो है प्राप्त किया जाता था, तो वो कुछ एनिमल्स के द्वारा प्राप्त किया जाता था, तो वो कौन से एनिमल्स हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन वन है हेल्दी ह्यूमन, ऑप्शन टू है डेड ह्यूमन बॉडी, थर्ड है cow and pigs and fourth है डॉग्स एंड कैट्स। तो यहाँ पे ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा, cow and pigs. Next question है the plasmid generally used for production of recombinant insulin is, ठीक है। रिकॉम्बिनेंट इंसुलिन के लिए जो प्लाज्मिड यूज होता है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स यहाँ आंसर हो जाएगा पी यू सी एटीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in In one of the technique of recombinant insulin production, the gene for alpha and beta polypeptide were inserted into plasmid by the side of ori. Option B है beta galactosidase gene. Option third है antibiotic resistance gene and res-, uh, fourth है restriction endonuclease gene. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा restriction endonuclease gene. Next question है during recombinant insulin synthesis the bond between insulin polypeptide and galactosidase can be removed by using. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है prior to production of recombinant insulin, insulin obtained from cow and pig were given to patient. Some of the problem faced by this, by this treatment was. Option one है the insulin was not active. Option two है in some human it induced antibody production. Option third है it reduce the weight of patient and fourth है लॉस ऑफ मेमोरी पावर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है लॉस ऑफ मेमोरी पावर देखा गया, डिसएडवांटेज ये था इसका, क्योंकि जब रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी नहीं थी, जब जेनेटिक इंजीनियरिंग हमारे पास नहीं थी और हम इंसुलिन जो है काउ और पिग से प्राप्त करते थे। तो यह जो इंसुलिन जो जब हम ह्यूमन में यूज करते थे तो उसका साइड इफ़ेक्ट जो होता था उसकी कॉग्निटिव क्षमता पे पड़ता था, मीन्स कि उसके मेंटल पावर कमज़ोर होती थी। तो इसलिए यहाँ पे जो है कि ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a plant called Rauwolfia serpentina is under the threatened of extinction to save this plant which technique is highly useful. तो राउल्फिया सर्पेंटाइना जो एक प्लांट है तो यह जो है मतलब कि थ्रीटेंड है ऑफ एक्सटिंक्शन का, तो इसको हम कैसे सेव कर सकते हैं? तो ऑप्शन वन है जेनेटिक इंजीनियरिंग, ऑप्शन टू है DNA finger printing, option third है hybridoma technology and option four है इन विट्रो कल्चर। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर हो जाएगा option four in vitro culture. ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, यहाँ पे हम जेनेटिक इंजीनियरिंग का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसके द्वारा भी हम राउल्फिया सर्पेंटाइना के प्लांट को सेव कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, which which group of enzyme are popularly called molecular stitchers. तो वो एंजाइम जो कि uh, जो कि दो मॉलिक्यूल्स को जोड़ने का काम करती है उन्हीं को हम स्टिचर्स बोलेंगे, जो कि जोड़ती है। तो यहाँ पे ऑप्शन वन है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, टू है लाइगेजेस, थ्री है आरएनए पॉलीमरेजेस एंड डी है डीएनए पॉलीमरेजेस। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा लाइगेजेस। लाइगेजेस जो है कि दो दो मॉलिक्यूल्स को जोड़ती है। ठीक है, तो इसलिए लाइगेजेस जो है मॉलिक्यूलर स्टिचर्स का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a clone is a group of organism produced by. जो क्लोन होते हैं वो किस तरह से प्रोड्यूस होते हैं? ऑप्शन वन है asexual method and genetically similar, two है asexual method and genetically dissimilar, third है sexual method and genetically similar, fourth है sexual method and genetically dissimilar. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा asexual method and genetically similar. Next question है match the following. Restriction endonuclease जो है यह किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? तो यह जो है आर्बर के द्वारा डिस्कवर किया गया था। ठीक है, और यह जो है DNA finger printing, DNA finger printing जो है कि एलिस जाफरी के द्वारा, और पॉलीमरेज चेन रिएक्शन जो है यह जो है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन जो है यह कैली कैरी मुलिस के द्वारा, और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो है ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा?
यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की खोज सबसे पहले आर्बर के द्वारा की गई थी। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग की जेफरी के द्वारा, डी पॉलीमरेज चेन रिएक्शन जो है कैरी मुलिस के द्वारा खोजा गया था। और मो-, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो है ये कोहलर एंड माइलस्टीन के द्वारा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे जो है कि ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Some of the step involved in genetic, uh, in gene cloning are given below. Gene cloning में जो कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं वो यहाँ पे दिए हुए हैं। ऑप्शन वन है insertion of isolated gene to the vector, introduction of recombinant vector to the host, isolation of desired gene, fourth है expression of recombinant gene in the host, और फिफ्थ है extraction of recombinant gene product. तो ये जो थर्ड है आइसोलेशन ऑफ डिजायर्ड जीन, ये सबसे पहले नंबर पे आ जाएगा। उसके बाद insertion of isolated gene to the vector, उसके बाद फर्स्ट आ जाएगा। उसके बाद इनटू द होस्ट में हम इसको डालेंगे तो थर्ड के बाद, अ, थर्ड के बाद फर्स्ट आएगा, उसके बाद, उसके बाद सेकंड आएगा, उसके बाद फोर्थ आएगा और, अ, एक्सप्रेशन इन द होस्ट, और उसके बाद एक्सट्रैक्शन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा कौन सा आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा ये, ये आंसर हो जाएगा। सबसे पहले हम आइसोलेशन करते हैं ऑफ डिजायर्ड जीन, कौन सा जीन का प्रोडक्ट हमें चाहिए उस जीन को सबसे पहले आइसोलेट करते हैं। उसके बाद जो है उस जीन को वेक्टर में, वेक्टर में जोड़ते हैं। उसके बाद क्या करते हैं कि introduction of recombinant vector to the host, और उस होस्ट में इस वेक्टर को डालते हैं जहाँ पे कि वो मल्टीप्लाई करके उस जीन के प्रोडक्ट को बनाएगा। और फोर्थ जो होता है वो जो है वेक्टर या फिर वो रिकम्बिनेंट जीन जो है वहाँ पे जाके होस्ट में जो है एक्सप्रेस करेगा और जो प्रोडक्ट बनेगा उसका हम एक्सट्रैक्शन सबसे लास्ट में करते हैं। इसलिए यहाँ पे यह जो है आंसर हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है a gene for insulin has been a, a, a gene for insulin has been inserted into vector for the purpose of obtaining protein, obtaining protein product only. Such a vector is called.
तो इसको हम जो है कि एक्सप्रेशन वेक्टर कहेंगे, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम एक्सप्रेशन वेक्टर कहेंगे। Expression vector are those, expression vector कौन से होते हैं? ऑप्शन वन है प्रोड्यूस प्रोटीन प्रोडक्ट, जो कि प्रोटीन प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करते हैं। ऑप्शन टू है यूज्ड फॉर जीनोमिक लाइब्रेरी, जो कि जीनोमिक लाइब्रेरी के लिए यूज होते हैं। और थर्ड है यूज फॉर क्रोमोसोम सिंथेसिस, और फोर्थ है यूज फॉर फिंगर प्रिंटिंग। तो यहाँ पे जो है expression vector produce protein product के लिए यूज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है E coli is generally use for gene cloning because. E coli जो होता है जीन क्लोनिंग के लिए यूज होता है क्यों? It support the replication of recombinant DNA, it is easy to transform. Third है it is free from elements that interferes with replication and recombination recombination of DNA and fourth है ऑल ऑफ दिस. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा all of this. Next question है an ideal plasmid to be used for recombinant DNA technology must have. अगर कोई रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में कोई प्लाज्मिड हम यूज करते हैं तो उसमें क्या क्या होना चाहिए? ऑप्शन वन है minimum amount of DNA, option two है रिलैक्स्ड रेप्लिकेशन कंट्रोल, थर्ड है one recognition site for one restriction endonuclease and fourth है ऑल ऑफ दिस. तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा all of this. Next question है transgenic organism are, transgenic organism कौन से होते हैं? Produce by gene transfer technology. Option two है एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म, थर्ड है naturally occurring and endemic, fourth है produce by traditional plant breeding technique. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर हो जाएगा produce by gene transfer technique. Transgenic organism वो होते हैं जो कि डीएनए के रिकम्बिनेशन के द्वारा या डीएनए का उनमें कुछ चेंज किया गया रहता है, ट्रांसजेनिक होते हैं। उनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो जो है उसमें कुछ चेंज हुआ रहता है, इसलिए उसको ट्रांसजेनिक बोलते हैं, ठीक है। ये जो क्वेश्चन था 25 का कि E coli is generally use for gene cloning because it support the replication of recombinant. E coli का हम क्यों यूज करते हैं क्लोनिंग में? क्योंकि यह जो है ये सारे ही फंक्शन जो हमें चाहिए होते हैं वो सारे ही ये को ये सपोर्ट करता है। ऑप्शन वन जैसे it support the replication of recombinant DNA, option two है it is easy to transform and third है it is free from elements that interfere with replication and recombination of DNA and all of this, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया 27 भी हो गया हमारा। Transfer of recombinant plasmid into E coli cell needs. तो ट्रांसफ़र ऑफ रिकम्बिनेंट प्लाज्मिड को हम जो है इकोलाई में कैसे कैसे जो है कि ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। ऑप्शन वन है हीट ट्रीटमेंट, ऑप्शन टू है यूवी रे ट्रीटमेंट, ऑप्शन थ्री है calcium chloride treatment and option four है लाइसिस। तो तो इकोलाई सेल में जो है कि हम रिकम्बिनेंट प्लाज्मिड को कैसे आ, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा हीट ट्रीटमेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement about a vector is correct. Vector के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन ए है all vector are plasmid only, नहीं ऐसा नहीं होता है, वेक्टर केवल प्लाज्मिड ही नहीं होते। प्लाज्मिड्स, ऑप्शन टू है plasmid phages can be used as vector, हाँ ये सही है। Fungi can also be used as vector, हाँ ये भी सही। ऑप्शन फोर है cyanobacteria can also be used as vector. तो यहाँ पे ऑप्शन टू जो है ये करेक्ट है, plasmid and phages can be used as vector, phages, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है which of the which of the following statement about plasmid is correct. Plasmid के बारे में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन वन है plasmid are present in bacteria only, plasmid जो होते हैं केवल बैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं। ऑप्शन टू है plasmid are present in all organism. Option third है plasmid present in bacteria and phages. Option four है plasmid present in plants and animal. तो यहाँ पे आंसर वन करेक्ट हो जाए, plasmid are present in bacteria only. और यहाँ पे वेक्टर जो होते हैं, प्लाज्मिड तो वेक्टर की तरह होते ही हैं, फंगाई, कुछ फंगाई भी होते हैं जो कि वेक्टर की तरह यूज होते हैं, साइनोबैक्टीरिया तो नहीं यूज होते हैं, कुछ फंगाई यूज होते हैं। Phages can be used as vector, phages भी वेक्टर की तरह यूज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू ही ज़्यादा सही लग रहा है, ये भी सही है, लेकिन यहाँ पे दो चीज़ें दी हुई हैं तो इसलिए वेक्टर के बारे में ये दोनों हम करेक्ट लेके चलेंगे। वेक्टर तो वही होता है जो कि डिजायर्ड हमारे डीएनए को जो है कि हम जहाँ चाहें वहाँ पे पहुँचाएँ, वेक्टर करें। तो फंगाई से भी होता है, प्लाज्मिड से भी होता है, फाजेस से भी होता है। तो यहाँ पे दो का नाम यहाँ दिया है तो हम इसको सही, ज़्यादा सही है तो इसको सही मान लेते हैं, ठीक है।
और इसमें जो हो गया प्लाज्मिड जो है केवल बैक्टीरिया में पाया जाता है। प्लाज्मिड जो है प्लांट और एनिमल में एब्सेंट होता है, बैक्टीरिया में तो होता है, फाजेज में एब्सेंट होता है। और plasmid are present in all organism, तो ये भी गलत है, इनकरेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है which one of the following statement are not attributed to plasmid. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है प्लाज्मिड को एट्रीब्यूट नहीं होता है। यहाँ पे ऑप्शन वन है they are circular DNA molecule. ये जो होते हैं सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल होते हैं। They have antibiotic resistance gene, इनमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होता है, ठीक है। Which of the one not attributed, तो ये तो, ये तो करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, तो ये नॉट बोला है कौन सा नहीं होगा। They have ability of autonomous replication, ये भी होता है। They have DNA that is as long as chromosomal DNA, तो यह जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि ये जो है स्टेटमेंट गलत है जो कि एट्रीब्यूट नहीं होता, तो हमसे एट्रीब्यूट नहीं होता पूछा है, इसलिए ऑप्शन फोर जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement about restriction endonuclease is true. Restriction endonuclease को लेके कौन सा स्टेटमेंट जो है ट्रू है। All restriction endonuclease cut DNA at specific site, all restriction endonuclease cut DNA at random site. Option third है all restriction endonuclease join DNA segment at specific site, all restriction endonuclease join DNA at random site. तो ये तो गलत हो गया, ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो हमारा करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे है next question restriction endonuclease cut DNA at a specific site called, तो उस साइट को हम रेस्ट्रिक रिकॉग्निशन सीक्वेंस कहते हैं, ठीक है, जहाँ पे कि रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कट करता है उस स्पेसिफिक साइट को हम रिकॉग्निशन सीक्वेंस कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थर्ड जो है ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है restriction endonuclease when present in a host cell act on foreign DNA molecule and cleave, cleave them.
Restriction endonuclease when present in a host cell act as foreign DNA molecule and cleave them, and them, but they do not act on host DNA molecule. It happens because restriction endonuclease cannot act on host DNA. Host DNA is packed into chromosome. Option third है host DNA is methylated, hence restriction endonuclease cannot act. और नेक्स्ट ऑप्शन है restriction endonuclease become inactive when they reach host cell. ठीक है, तो cleave DNA molecule endonuclease when present in host cell act act host cell में जब वो प्रेजेंट होता है host cell act on foreign DNA molecule and cleave them, but they do not act on host DNA molecule. It happens because. हाँ, तो एक्चुअली जो ये जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज होता है वो जो है किसी फॉरेन डीएनए को कट को ही कट करता है और जो कि होस्ट के अंदर नहीं होता उसी को कट करता है। ये उसकी क्वालिटी है, ये, ये उसकी स्पेसिफिसिटी है और इसी का यूज जो है कि हम जेनेटिक इंजीनियरिंग में करते हैं। तो इसलिए restriction endonuclease can not act on host DNA. हाँ, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज जो है होस्ट डीएनए पे एक्ट नहीं कर सकता और ये होस्ट डीएनए जो है पैक्ड होता है इंटू क्रोमोसोम, ऐसा कुछ नहीं है। Host DNA is methylated, hence restriction endonuclease can not cut it. Restriction become inactive when they reach host DNA. हाँ, तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन जो है ज़्यादा सही है। ये जो है इसकी स्पेसिफिसिटी होती है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की कि वो होस्ट डीएनए को कट नहीं करता है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the presence presence of restriction endonuclease were postulated in 1960 by, किसके द्वारा जो है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की खोज की गई थी। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आर्बर, आर्बर के द्वारा खोज की गई थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है the scientist who won Nobel Prize for physiology for the discovery of restriction endonuclease.
ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा option two Smith, Nathan and Arber. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है restriction endonuclease are also called. Restriction endonuclease को और क्या कहते हैं? ऑप्शन वन है मॉलिकुलर सीजर, ऑप्शन टू है मॉलिकुलर स्टिचर, ऑप्शन थर्ड है डीएनए सिंथेसिस और ऑप्शन डी है पॉलीमरेजेज। तो यहाँ पे जो है कि ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा, मॉलिकुलर सीजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है in restriction endonuclease Eco R one E stand for. Option one है एक्सट्रैक्शन, ऑप्शन टू है the first letter of the genus in which it is present, option third है एंडोन्यूक्लिएज, ऑप्शन फोर है इंडेंजर्ड। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। ई जो है स्टैंड होता है कि कौन से जीनस से यह जो है एंडोन्यूक्लिएज हमें प्राप्त हुआ है। Eco R one cleave D N A at, तो इको आर वन जो है यहाँ पे कट करता है डीएनए को, ये जी ए ए टी टी सी जो साइट होता है यहाँ पे कट करता है। तो ये आपको याद ही रहना चाहिए, तभी आप ये क्वेश्चन कर पाएँगे। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है restriction endonuclease recognize specific sequence on DNA called. ठीक है, डीएनए पर एक स्पेसिफिक सीक्वेंस को ही रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज रिकॉग्नाइज करता है, तो उस सीक्वेंस को हम क्या कहते हैं? Non coding sequence, option two है सैटेलाइट, ऑप्शन थर्ड है palindrome with ro rotational symmetry and fourth है टेंडम रिपीट्स। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, पैलिंड्रोम सीक्वेंस होते हैं जो उनकी रेशियोनल सिमेट्री होती है। ठीक है, और यह जो है रिकॉग्नाइज किए जाते हैं। ठीक है, तो इसको आप याद कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है main tools require for recombinant DNA technology are. Recombinant DNA technology के लिए हमारे पास क्या-क्या टूल होने चाहिए? ऑप्शन वन है vector desired gene, option two है vector desired gene, mRNA of desired gene, host restriction enzyme ligases, और थर्ड है desired gene host and vector, fourth है vector desired gene, mRNA of desired gene host. तो वेक्टर चाहिए, डिजायर्ड जीन चाहिए, mRNA of desired gene, host चाहिए, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम चाहिए और लाइगेजेस चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर टू जो है वो ज़्यादा करेक्ट लग रहा है हमें, तो आप इसको ज़रूर एक बार देखें, लेकिन ये मुझे सही लग रहा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है an example for autonomously replicating mini chromosome is. Autonomously जो रेप्लिकेट रेप्लिकेट करता है मिनी क्रोमोसोम उसको क्या कहते हैं? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा प्लाज्मिड।
ठीक है, अब यहाँ तक 46 तक क्वेश्चंस को करके हम इस वीडियो को क्लोज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following statement about plasmid is correct. Plasmid के बारे में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Plasmid are mobile, plasmid are made up of RNA and protein, plasmid are present in eukaryote, plasmid are present in fungi. तो यहाँ पे बस एक ही सही है, प्लाज्मिड्स आर मोबाइल, मोबाइल होते हैं, प्लाज्मिड आर आरएनए तो नहीं होता है, इसमें डीएनए, डीएनए ही होता है। ठीक है, यूकैरियोट में plasmids are present in eukaryote. Bacteria तो प्रोकैरियोट होता है, उसमें भी प्रेजेंट होते हैं, तो इसलिए यहाँ पे ये ऑप्शन ही सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है DNA ligase used in recombinant DNA technology obtained from. यह जो है डीएनए लाइगेज को हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? E coli and also ligase encoded by T four phages. तो लाइगेज, डीएनए लाइगेज जो है हम प्राप्त करते हैं वो जो है हम इकोलाई से प्राप्त करते हैं। ठीक है, DNA fingerprinting was first discovered by, DNA fingerprinting जो है एलिस जाफरी के द्वारा फर्स्ट डिस्कवर्ड किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है using genetic technique in forensic science is also called, इसको कहते हैं डीएनए जेन जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो थे कुछ multiple choice question थे जेनेटिक इंजीनियरिंग से, और ये आपके किसी भी एग्जाम में जिसमें बायोलॉजी पूछी जाती है बहुत ही हेल्प करेंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगता है इसको मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.